अब करें तो इन तोडेएज वीडियो कि आप लोग किस तरीके से एक टाप अटर एटरेफिट कर सकते हो फिवेफ्रों के अंदर बेना किसी दिरी के वीडियो स्टार्ट करते हैं एक डार्रेक्ली इंटू फिव मेफ्रों में हम लोग यहां पर right click करेंगे फिर हम झाएंगे निव आइटम में अंदर रोग वीडियो में and then मैं यहाए default settings देंगे दूंगा और सिम्प्लि ओक्यों क्लिक कर दूँगा तो यहां पर हमारी create हो जाएगी एक black video हम लोग simply इसको drag and drop कर देंगे अपनी timeline पर and then next step होगा कि हम लोग एक new text लिया create करने वाले so new text लिया create करने के लिए हम लो simply press करेंगे control plus T so इससे अपकी new text लिया पे create हो जाएगी and मैं आप simply अपने text type करने वाला हूँ so मैं आपर टाइप करने वाला अपना name and then next step होगा कि हम लोग आपने text को आपे stylize करने वाले है हम उसका font style उसका size उसका position आपे सब को change करने वाले है उसके लिए हम जाएंगे अपने graphics workspace में so मैं आपे simply switch कर लेता हूँ अपने editing workspace जे ग्राफिक workspace में then हम दो simply जाएंगे edit में हम लोग आप अपने text को select कर देते हैं आप अपने text को select कर दिया है तेन मैं इसका आप आप font style change नहीं करने वाला हूँ आप लोग आप आप चेंज कर सकते हो अपने according सो मैं सबसे पहले increase कर दूँगा अपने text का scale तेन मैं आप text को थुदा center कर दूँगा सो आप लोग आप अपने according अपने text के settings change कर देना एन एक most important setting है जो आपको change करनी ही करनी है वह है distance between your text सो अपने word के बीच में space increase करने के लिए मैं जाओंगा इस वाले option में मैं मैं simplest की value आप से increase कर दूँगा सो आप लोग आप आप देख सकते हो कि मेरे words के बीच में यहां पर distance increase हो गया है इसको थोड़ा कम करने वाला and then मैं again अपने text में आप इस इंटर कर दूँगा using this option मैंने यहां पर अपने text को stylize कर लिया है अब आप next step होगा कि हम लोग अपने text लिए को slit करेंगे then हम लोग जाएंगे effect controls में and effect controls के अंदर आप लोग आपने text वाले option में which is here आप लोग यहां पर देख सकते हो कि यहां पर आप लोगों को आपने text के settings के start हो जाएगी जो आप लोगों को इस वाले panel में दिख दी आपको वही settings इस site वी दिखने start हो जाएगी मैं यहां पर क्या करने वाला हूँ कि मैं keyframe simple करने वाला हूँ आपने source text वाले option के लिए मैं आपर simply यह keyframe enable करूँगा आपने source text वाले option के लिए and then मैं इस keyframe को place कर दूँगा थोड़ा सा आगे फिर मैं आपने timeline header को place करूँगा उस keyframe के उपर आप यहां पर देख सकते हो कि मेरा timeline header मेरे उस keyframe के उपर है and then हम लोग यहां पर जाएंगे 10 frames backward 10 frames backward जाने के लिए मैं simply press करूँगा shift plus left arrow key two times and then मैं इस point पर अपना second keyframe enable करूँगा simply and then मैं यहां पर क्या करूँगा कि मैं आपने text को select करूँग and I will delete R from here so हम लोग यहां पर ऐसी करने वाले 10 10 frames backward जाके अपने keyframes में दूद करते रहेंगे and हम लोग हर keyframe के लिए अपने text से अपना last letter डिलीट करते रहेंगे so हम लोग फिर से जाएंगे 10 frames backward and make sure कि आप लोग यहां पर यहां पर so हम लोग प्रेस करेंगे shift plus left arrow की two times and हम लोग यहां पर again keyframe enable करेंगे and then हम लोग again आपने text को select करके यहां से A को delete कर देंगे so हम लोग यहां पर same steps repeat करते रहेंगे so हम लोग जाए इस वाले timeline पर then we'll go 10 frames backward keyframe enable करेंगे and text को select करके यहां से H remove करदेंगे so basically आप लोग को यह steps तब तक repeat करते रहना है जब आपने text पुरो delete नहीं हो जाता and then मैं यहां पर क्या करूँगा कि मैं आपने effect controls वाले panel में and I'll press control plus A so इस से यहां सारे keyframes यहां पर select हो जाएंगे then we simply track करके इसको place कर भूँगा अपने text layer के first frame में कुछ इस तरीके से so आप लोगों पर देख सकते हो कि हमारा first keyframe यहां पर start हो रहा है हमारी text layer के first frame से and that's it आप लोगों को आपका typewriter effect मिल जाएगा मैं आप लोगो एक बार इसका final tool भी खा देता हूँ and then for the final touch sound effect भी add कर सकते हो आप लोगो sound effect का link description box में दे दूँगा this is how the final touch will look like so guys इस वीडियो के ले एतनाई and tell me in comments आप लोगे वीडियो कैसा लगा and if you want to learn के आप लोग किस तरीके से text revealing effect कर सकते click right here in this video and if you want to learn के आप लोग किस तरीके से acknowledging effect कर सकते click right here in this video and आप लोगे वीडियो अच्छी लगिये and आप लोगे वीडियो कुछ सिखने को मिलाए don't forget to like this video and subscribe to the channel so till then take care bye bye see ya